शनिवार का दिन है उसके घर में प्रवेश कर जाएगा लच्ぎ मने उसके घर में प्रवेश करएगा पुराण की कत्ठा करें कि दुनिया के सारे तीरत नहीं जा सकते प्रत्वी के सारी नदियों में इसनान नहीं कर सकते पवीत्र नदियों में आप इसनान नहीं कर सकते या किसी भी तीरत में जाकर एक रात्री भी विश्राम नहीं कर सकते या हमने जिंदगी में कोई दान करा ना करा कोई पुर्ण करा ना करा कोई सत्कर्म करा ना करा कोई शा सारी नदियां सारे सरोवर सारी बावडी सारे असारे सुर्ट के सिस्लाब का पुन्ण दान Tem प्राप्त हो जाता है जहीं घरमें जो द्या होता है तो दीपक भी कोई साजनान होता है लए उस दीपक के महण भता है अपक्र उतर सरा श्रिप आपके जिन्दगी को सवाल, साइद आपके जीवन को सवाल, मेरी जीजियों, मेरी जी जाओ, मेरी बेटियों, बेटाओ, कभी, कभी मुका लगे, शंकर भगवान के शिविलिंग के फास में आप बेठे हैं, यहां तक सास्तर चाहता है, कि घर में अगर किसी को बहुत तेज देख में बहुत बुखार और बच्चा, उस बुखार में तप्रा मरत है एक में तुम तको संकर भगवान के शिविलिंग बासमें या शंकर भगवान के शिविलिंग के ऊंपर कनेर का गर कीला फूद देखा है नमेर्क का तरसू तो जलनते एक है कनेर का यदि पीला फूल शिवलिंग के आसपास में या शंकर भगवन के ऊपर कहीं रखा हुआ विद्धिक जाए विशम परिस्थितियों बहुत हिम्मत ना हारते हो तभी भगवान अकेले में एकांत में आप पहुंचे उनके पूजन के लिए कनेर का पुष्प वहां र सरफित कर देते हो तो भी मेरा महादेव तुमारे दुख कन्यवारण अब पांच स्थान पहला गनेश जी गनेश जी का जो स्थान होता है वह जब दूसरा शडानंद कार्थी को तीसरा अशुक सुंदरी वाला चोथा जलाधारी जो उपर से बूंद बूंद जल नीचे ग जी की पांच बेटियों का और पांच वे नंबर का है शंकर भगवान के जो इसे वर्णन किया जाए त्रिशूल के तीन भाग होती है करें दर्शन आप लोगने यह से सामने त्रिशूल लगा है इस त्रिशूल के ऊपर देखेंगे तो तीन भाग दित रहे हैं नजर आ रह कराकर शिवलिंग पर अपनी कामना करकर श्री शिवाय नमस्तु व्यंकर करकर बाबास अपने मन की बात कहकर जो समर्बित कर देता है हम तीन महीना भी नहीं कहेंगे हम तो कहेंगे अगर ज्यादा दुख है तीन दिन इंतजार करना मेरा बाबा उस दुख को मिटाएगए ह ê rests अग्याय करना दूर आ अट चर cảपत चर्ब मत अज्ड़ां करते हो उस्त दिए का आधि यहां तक सब्सक्राइग घर में अगर किसी तो बहुत देज बुखाले अगया है बहूद देज और बच्चा उस भृ निकू थालिजे पानी की स्थच से और चोशी ड़ाज पा तुपाल्टी के पानी से उस बच्चे को इसनान करा दीजिए 15-20 मिनिट आदा हिंटा लगेगा बच्चे को बड़ी बेचेन दिख रही हो तुम क्या बात है पार्वती जी कती है कि देवष्ट का श्मीर प्रदेश का एक भक्त देवष्ट बेलपत्री के बरक्ष के नीचे निटर आपका मंत्र चाहिवर्ण नयाको हीव लगाती है सर्षती भी भीना मजाती है इंदरानी उस बेलपत्री के व्रक्ष के के नीचे जलका सीचन करती है करती ती सकौकिट देवी देवत उसा बिलपत्री के बिलपत्री की जड़ में विराजमान होते हैं इसलिए के देवच एक बार पंचापशर मंतर बोलता है तो वो के 30 करोड़ बार गिना जाता है एसा एल प्रति के बरक्ष होता है बेलप्तिटी आँ नीचे एक वार अगर भगवान का नाम लिया अच्छी कमपणी गलाना और जब यग्डी करने वेठे पूजन करने वेठे वगवान करवाई पूजा कर वाले दुकान पर बोल ना कि पूजा का घी चाहिए तो वो पूजा का समान बेचने वाला भी तच्चतुर था उसने पूजा कई घी दिया तो इन्हें पूचा वह यह घी किते का तो कि 80 रुपए का तुझा 80 रुपए का आधा किलो तो कि पूजा का है आरत की भोमी पर इस मृत्तियु लोक में पूरे विश्व में एसे कई घर जिनके घर में गुजारा करने के भी आफ़त है तहने के कपड़े नहीं किसी के यहां पर भोजन नहीं किसी के यहां जमीन नहीं किसी के यहां दुकान नहीं कोई-कोई पूरी जिंदगी किराई के मकान में निकाल देता है नहीं मेरा एक निवेदन है इस कथा को जितने चत धक्के की जिन्दगी जी रहे हो दर्वाजे पर बेटे हो कहीं ना कहीं तुम दास से भाव की जिन्दगी जी रहे हो तकलीप में जिन्दगी जी रहे हो बहुत दुख की जिन्दगी जी रहे हो बहुत कश्ट की जिन्दगी जी रहे हो उनसे केवल निवेदन करूंगा तीन म महीने एक शंकर भगवान के शिविलिंग पर दूसरा बेल पत्री के पेड़ के नीचे दो जगा पर जल चड़ाना तीन महीने लगा पर चालू कर दो बाबा तुम्हारा हाथ पकड़ कर तुम्हें उन नपी की सीड़ी पर चड़ा देगा हमें कोई चमतकार करना नहीं आता औ अगवान शंकर के शिविलिंग पर जल और उसी पात्र में जो जल तुमने शंकर जी को चड़ाया उसमें से बचा हुआ थोड़ा सा जल बेल पत्री के पेड़ के नीचे चड़ाने के लिए अलग से लोटा भर के जल जरूत नहीं पड़ेगी जो तुमने शिवजी को जल च चड़ाया बस उसी पात्र का जल शंकर जी को चड़ाओ उसमें से बचा हुआ थोड़ा सा जल बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे चड़ाना प्रानम करना कौन सा बेल पत्री का ब्रक्ष जिसकी छाया आपके उपर आ रही है शिव महापुराण बड़ी सुन्दर बात करता ह ज्यान दीजेगा जिस बेल पत्री का पोधा तुमारे सिर का और ये दोनों हाथ उपर कर लो अपन खड़े हुए और खड़े होकर दोनों हाथ उपर करे इतना बड़ा बेल पत्री का पोधा है उस बेल पत्री के पोधे की पत्ती को कभी तोड़ कर शंकर जी को नहीं संकर भगवान को कभी नहीं चड़ाना संकर भगवान को उस बेलपत्री को उस ब्रक्ष की पत्ति को तोड़ना चाहिए जो ब्रक्ष तुमारे हाथ से थोड़ा सा उंचा हो जिसके लिए तुम्हें हाथ और उंचा करना पड़ रहा हो जैसे एक बच्चा अपनी मा की गोध मे बेठने के लिए दोनों हाथों से उचकता है, आवाज लगाता है, उचकता है, आवाज लगाता है, हाथ उपर करता है, तो मा उस बच्चे को गोधी में ले लेती है, उसी तरह उस बेल पत्री के ब्रक्ष की पत्ती तोड़ना चाहिए, जिसने थोड़ी उन्नती कर ली हो, ज पिल्कुल जड़ा सकोध उसी की पत्ती तोड़कर महां देवो चड़ा ओगे ये स्रिष्टता नहीं ज़िए ये बेल-पत्री का पेड़ आपके यहां है और मान लोक पत्री का ब्रक्ष अगर पीछे नहीं है तो आप अपने घर से पाहर निकलते हैं तो राइट आंकी और ब तो आप एक रुपे कमाएंगे सबारुपे खर्च होगा पैसा हाथ में टीके गाने घर में दस लोग भी कमा रहे हैं तो पैसा घर में टीके गाने आएगा जरूर सारे काम होंगे पर टीके गाने यदि लेफटर लाइट भागता बेलपत्र सुखका बेलपत्र का वरप्च घर में लगाओ तो घर के पीछे के हिस्से में लगाना जाए और एसी जगा नहीं लगाना कि जहां पर बेलपत्र में गंदा पानी जाए या कोई गंदी वस्कूस की नीचे पाज़़गा कि इसी व्यक्ति से कोई काम करवा ना वो काम नहीं कर रहा हुँ टक्स prinz फाइल आगे नहीं बढ़ रही है कोई कारे अटक रहा है या फिर कहीं रुपिया पीसा अटक गया हो नहीं निकल रहा हो तो एक जल के पात्र में जल भरकर पांच बेल पत्री शिवजी को समर्पित करकर कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर एक सफेद कुष्प बेल पत् और अच्छे से समझ लेना शंकर जी पर जब जबचलाता है शिवजी का जब अभी शेख होता है शंकर जी पर जप्शेण है रुटत है और यह बात till जीथे km taking a आप के ऊपर हो बहुत द्यान जीजेगा तो यहां तक वर्णन करा गया कि शंकर जी का जल चड़ा हुआ जहां से वहकर जाता है न, उसको लांगा तक नहीं जाता है, यहां लांगते हैं कय Anda? नहीं नहीं प्रिक्मा भी करेंगे तो महीं से candle भाकर जाए रहा ह, उसको लांगा तक नहीं जाता है, और कई लोग बड़े मुद्ध आप भगवान को अगर जल चड़ाओ दूद चड़ाओ तो मन जो अगर जैसे एक सरल भासा में समझ दो और अच्छे से कि जैसे यह यह क्रीशी आप होता है और कमण्द की अनवूती कारे में में सिद्धता भी होग Being झाल झाल